हेलो टू वाल आपके सामने लिखा हुआ है एम्स पत्ना साइकेट्रिक एमसी की ओल 2020 एक्जाम के बारे में बता दू हाल ही में नर्सेज के लिए एम्स पत्ना ने 2020 के लिए स्टाफ नर्सेज के लिए एक्जाम हेल्ड किया जिसमें साइकेट्रिक के वैसे उसमें पूरे सब्जेक्ट वाईज कोशन दीए आप सभी को पता होगा या जो इस वीडियो को देख रहे हैं साइकेट्री के उसमें 10 कुशन आए और आज हम वही 10 कुशन सॉल्व करने वाले हैं थोड़ा ध्यान दीजिए गा बिना समय खरब किये चले सुरू करते हैं कोशन नमबर 1, 2 & 3 तो आपको फोकस करना है स्टार्ट करना है कोशन नमबर 1 से कोशन नमबर 1 पर फोकस कीजिए बागी कोशन को छोड़ दीजिए मैं आपको और जूम करके अभी कोशन को दिखा दूँगा लेकिन कोशन नमबर 1 मैं बता रहा हूं इधर देखिए या आप वीडियो को pause करके भी इस question को अच्छे से पढ़ सकते हैं A patient admitted in the psychiatric ward refuses to eat her lunch stating that food is poisoned Food is poisoned is an example of sympathy, illusion, hallucination and delusion जल्दी से सोच लिजिए और your time starts now चलिए तो question number one आपने solve कर लिया होगा आपने अपने answers मैं बता देता हूँ एक patient है जो admitted as psychiatric ward में और वो refuse कर रहा है eat को, खाना खाने से मना कर रहा है या अपने lunch को खाने से मना कर रहा है और बोल रहा है, state कर रहा है कि the food is poisoned कि खाने में poison मिला हुआ है is an example of देखिए sympathy कहीं, किसी angle से आपको लग रहा है sympathy, नहीं ये sympathy नहीं है illusion और hallucination बहुती simple form है आजकल सभी nursing के बच्चे coaching कर चुके हैं, सभी को पता है कि illusion, hallucination क्या होते है environment में अगर stimuli present है और मैं उसे गलत perceive कर रहा हूँ तो that is illusion environment में stimuli present नहीं है फिर भी perceive हो रहा है तो वो hallucination और ऐसा कुछ नहीं हो रहा है तो ये दोनों भी आंसर नहीं है, delusion का मतलब हम सभी जानते है delusion का मतलब होता है false, fixed, believe, यानि दिमाग में कोई thought fix हो जाना और patient उसके beyond देखने की कोशिस नहीं करता है patient वही मानेगा जो उसके दिमाग में जो thought fix हो गया है, जो belief fix हो गया है और हमारे यहां patient के दिमाग में एक thought fix हो गया है कि food is poisoned so that is the example of delusion चलिए बढ़ते हैं, next question है, question number two la-billa indifference is related to anxiety disorder, convergent disorder, phobic anxiety and obsessive compulsive disorder जल्दी से सोच लें, सिर्फ question number two को देखें और हम answer suggest करते हैं, time start now ठीक है जी, start करते है, la-billa indifference शायद आपने सुना भी हो और शायद आपने नहीं भी सुना हो क्योंकि एक अच्छे level का question है, जो तीन-चार बार तो पिछले तीन-चार साल में आही चुका है, तो la-billa indifference के बारे मैं बता दू, la-billa indifference होता क्या है, कभी-कभी क्या होता है stress का level इतना ज़्यादा हाई होता है, कि patient का ध्यान उस stress से हटाने के लिए body पर जब physical symptom आते हैं, ध्यान दीजिएगा stress की वज़े से आपने defense mechanism पढ़ी होगी, कि stress अगर convert हो जाए फिजिकल सिम्टम में, तो उसे कहते हैं, conversion defense mechanism, यहाँ disorder लिखा हुआ है, बट समझ जीएगा पहले ध्यान से, stress अगर convert हो जाए physical symptom में, तो क्या कहलता है, conversion defense mechanism, इस्ट्रेस अगर convert हो जाए physical symptom में, तो क्या कहलता है, conversion defense mechanism, या जब यह चीज़े ज़्यादा होने लगती हैं, बार बार होने लगती हैं, तो उसे convergent disorder हम कहते हैं, लेकिन, यह physical symptom आ क्यों रहे हैं, ताकि इनसान का दिमाग, यह stress है, इस दिमाग, इसका ध्यान, stress से हटके, किस पर चला जाए physical symptom पर, मैं दोबारा बोल रहा हूँ, stress, physical symptom में convert होता क्यों है, ताकि मेरे दिमाग में जो stress है, उससे में ध्यान हटा कर किस पर कर लूँ, उससे high level की चीज़ पर, यानि physical symptoms पर, तो actual में यह होता है, convergent disorder में, लेकिन कभी-कभी क्या होता है, stress का level इतना high होता है, कि physical symptoms तो आ रहा है, मरीज पर, लेकिन फिर भी उसका ध्यान उस physical symptom पर नहीं जा रहा है, दोबारा बोल रहा हूँ, stress का level इतना ज़्यादा high है, कि उसका ध्यान physical symptoms पर नहीं जा पारा है, यानि lack of concern about is a physical symptoms, या lack of concern about is ill symptom, इसको बोलते हैं क्या ला बेला इंडिफ्रेंस और डेरेक्ली आप लगा सकते हैं कि यह किस में पाया जाता है केंवर्जन डिसॉर्डर में ठीक है नेक्स चलते हैं राइट आंसर है बी कुशन नमबर तीन स्टार्ट करें विच ओफ वन ओफ डिराइव फ्रॉम प्लांट कैनाबिस सटाइवा इन चारों में से कौन साइसा कंपोनेंट है जो कैनाबिस सटाइवा से डिराइवड किया जाता है कोकेन गांजा ओपियम मॉर्फिन जल्दी से सोच लें चली सुरू करते हैं कैनाबिस सटाइवा या आपने अगर एक बॉटनिकल नेम सुना हो तो सटाइवा इंडिका एक हैंप प्लांट एक पौधा एक पौधा जिससे कई तरह के नशीले पदार्द बनते हैं सटाइवा इंडिका या हैंप प्लांट जिसे कैनाबिस काह जाता है कैनाबिस की कई फोर्म है जैसे की सिदी सिंपल भासा मैं बोलू तो भांग, चरस और गान्जा अपको ये तीनों कोशन समझ में आ गए होंगे बढ़ते हैं नेक्स कोशन की तरह next question a person suffering from a severe anxiety disorder is able to speak freely with certain people only and is not able to speak especially with certain social group such as classmates and school selective mutism aphasia mutism epilepsy सोच ले वीडियो को पॉस करके ताकि आपका समय भी बचे और question भी पढ़ने में आपको समय मिल सके थोड़ा जल्दी कीजिएगा और योर टाइम स्टार्ट्स नाउ चलिए शुरू करते हैं एक परसन है जो suffering कर रहा है from blank severe anxiety disorder से is able to speak freely वो freely बोल पाता है with certain people only only पर focus करें केवल कुछ लोगों से ही वो freely बात कर पाता है and is not able to speak especially with certain social group और जब की कुछ लोगों से तो freely बात कर पाता है पर कुछ social group से वो freely बोल नहीं पाता है not able to speak मतलब कहीं तो freely बोल रहा है और कहीं वो not able to speak बिल्कुल बोल भी नहीं पा रहा है such as classmates at school जैसे की classmates का group है वहाँ वो बिल्कुल नहीं बोल पर है तो इस चीज को क्या बोलेंगे अफेजिया का मतलब inability to speech होता है बट वो organic या pathological दौनों तरीके से हो सकती है functional हो सकती है epilepsy तो कोई relation ही नहीं सीजर से ऐसा कुछ लगनी रहा आपको तो यह दोनों option गलत हो गए दो option बच्चे हमारे पास mutism का मतलब भी ही होता है कि चुप बैठना या चुप चाप रहना या ज़्यादा communicate नहीं करना या uncommunicative होना लेकिन आप ध्यान दीजियो क्या बोल रहा है वो freely तो बोल पाता है लेकिन कुछ group के साथ ऐसा नहीं है कुछ लोगों के साथ वो freely नहीं बोल पाता है इसका मतलब वो selective group के साथ selective group के साथ ही केवल mutism दिखा रहा है mutism तो है but mutism में भी एक special category यहीं तो confusion हुआ होगा आप लोगों को mutism तो है but mutism की एक special category is selective mutism जिसमें एक particular group से interaction अच्छे से नहीं कर पना या सिर्फ कुछ लोगों से जैसे family members या सिर्फ एक दो close friends उनसे वो बहुत अच्छे से freely speak कर देता है इसको बोलते है selective mutism right answer is a चले चली है question number five है the act of purging or purification of emotions is called catharsis, cataplexy, confabulation and compulsion चली से सोच लें answer the act of purging or purification act of purging or purification of emotions easy question है वैसे इस बार Ames पटना ने बहुत ज़्यादा easy question psychiatry के दिये है एक भी applied question आपको नहीं लग रहा है फिर भी जिन बच्चों को basic psychology जिनकी clear नहीं है basic psychiatry जिनकी clear नहीं है उनके लिए तो ये भी hard है तो ये तो हमारे सोचने और समझने का तरीका है आईए देखिए emotions को बाहर परज करना, express करना, बाहर express करना, बाहर निकालना या emotions को mental ventilation भी बोलते हैं मतलब pure करना उस चीज को ventilator out करना emotions को क्या कहलाता है क्या compulsion, compulsion तो CD के एक form है जिसमें हम acts बार बार करते हैं जिसमें हम acts बार बार करते हैं तो compulsion तो answer नहीं है confabulation तो memory में gaps को हम बढ़ते हैं मन गडंत कहानियों से ये भी आपको पता होगा तो ये भी answer नहीं है या ventilate out करते हैं अपनी feelings को the right answer is catharsis चले next question है which of the following is an which of the following is not a sign and symptom of OCD except no fear of self-arm, fear of germ and dirt, obsessive thought and compulsive act सोच लिजे आपने answer सोच लिया होगा अपना चले solve करते हैं इसको देखिए ये इम्स पटना वालों ने objection link के लिए आपको समय दिया है ये वो question है जिस पर आप objection उठा सकते हैं क्योंकि ये question की formation गलत हुई है answer इनोंने क्या माना है ये आपको पता ही होगा answer इनोंने a माना है अब question थोड़ा सा समझेए which of the following is not a sign and symptom of OCD कौन सा OCD का sign नहीं है accept कौन सा OCD का sign नहीं है accept यानि की कौन सा OCD का sign है ये बात हुई दोबारा समझते हैं इन में से नहीं है sign and symptom OCD का accept मतलब की इन में से कौन सा sign OCD का है अब OCD का sign तो compulsive act भी है obsessive thought भी है मेरे हाद गंदे है fear of germs जिसे mysophobia कहते हैं या bacteriophobia या vermophobia ये भी है बड no fear of self harm नहीं होता self harm का डर नहीं होना OCD का एक sign है तो ये तो answer गलत हो गया या question गलत हो गया मतलब दोबारा समझीएगा मान लीजिए मैं इस not को अटा देता हूं इन्होंने answer first माना है तो which of the following is a sign and symptom of OCD accept इन में से कौन सा sign and symptom OCD का है accept मतलब की नहीं है तब answer क्या जाता या फिर मैं not रहने देता हूं और accept अटा देता हूं which of the following is not a sign and symptom of OCD तब भी answer A जाता है यानि answer इन्होंने सही बताया है but question wrong है question की formation गलत है इसका answer one अगर ये दे रहे हैं one अगर answer इन्होंने answer की में माना है तो इन दोनों में से किसी एक word को हटाना पड़ेगा otherwise ये question पर objection आप लोग उठा सकते हैं तो इस controversial question को हम यहीं छोडते हैं इसका answer A माना है आप लोग objection उठा सकते हैं कहीं से भी इसका proof देके photo attach कर सकते हैं आगे चलते हैं question number 7 की तरह according to erections 8 stage of development 8 stage होती है और मैं आपको बता दूँ erections के उपर इन्होंने दिया है initiative versus guilt initiative versus guilt और मैंने पूरा एक वीडियो बना रखा है psycho social development theory erections की आपने वो देखा होगा अभी तक आपने अगर मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप सब्सक्राइब करें open answer lecture और उस पर जाएं erections की 8 stage की psycho social development theory को वीडियो है और एक सीडी जो और चला रहे हैं मौस भी एनकलेक्स questions की उसमें आप देख लिजीगा first या second या third question ही initiative versus guilt पर है तो भी आपको direct answer मिल जाएगा तो जो लोग मेरे वीडियो देख रहे हैं उनको answer पता होगा फिर भी एक बार discuss कर लेते हैं हमारी hint होती है कि पहली जो होती है वो trust versus mistrust होती है और उसके बाद मैंने जो trick बताई है वो AID है यानि autonomy है फिर initiative है फिर industry है initiative versus guilt यहाँ पर आ रहा है यह होता है 0 से 18 यह होता है 1 to 3 years यह होता है 3 to 6 years यह होता है 6 to 12 years तो अब बहुत ही आसान हो गया आपके लिए I मतलब initiative versus guilt AID मेंने trick बताई थी आपको उस वीडियो में तो 3 से 6 साल या 3 से 5 साल पे जो आ रहा है वो हमारा direct answer है चलिए बढ़ते हैं next question की तरह चलिए स्टार्ट कीजिए question number 8 which of the following is expected in organic mental disorder appropriate behavior intact memory orientation to person place time and disorganization of thought सिर्फ focus कीजिए question number 8 पर जल्दी से solve करते हैं question number 8 कौन सा expected feature है organic mental disorder में बहुत ही आसान question है आप सभी को पता होगा organic mental disorder जब हम ICD 10 classification पढ़ते हैं तो F0 से F10 F0 से F09 F0 से F09 पर कौन से disorder आते हैं organic mental disorder जिसमें दो famous delirium और dementia तो ये किसके बारे में question हो रहा है delirium और dementia organic word आते ही delirium dementia आप सभी के दिमाग में आ जाना चाहिए तो appropriate behavior क्या होगा किसी disorder में नहीं intact memory नहीं यहां अगर memory impairment लिखा होता तो शायद answer हो जाता orientation orientation हो रहा है place person time का ऐसा कैसे disorder हो सकता है जब कि delirium के लिए तो एक man feature हम पढ़ते ही है cloudy of consciousness तो फिर orientation नहीं यहां अगर disorientation होता तो answer हो सकता था तो ये भी answer नहीं है disorganization of thought is the right answer ये तो मेरे इसाब से ऐसी famous drug है एक तो पहले ही शराब या alcohol वाला chapter हो जिसमें शराब या alcohol वर सुनते ही हमारा interest बढ़ जाता है उस topic को समझने में और disulfiram एक famous drug है जो हमें college में ही सिखा दी जाती है कि हाँ एक ऐसी drug जिसको खिलाने के बाद अगर रोगी या शराब व्यक्ति शराबी पीता है तो उसको नौइजियाओ, vomiting, BP का कम होना, hypertension, flushing, sweating यह सब features उसको आते हैं abdominal pain हो सकते हैं, vomit severe हो सकती है, मरीज़ की death भी हो सकती है तो डाई सल्फिराम पर ऐसे symptom आते हैं और सीधे सीधे यह आपको indicate करेगा कि chronic alcohol वाले के लिए डाई सल्फिराम देते हैं अभी मैंने आपको डाई सल्फिराम के symptom बताए, जिसमें बोला नौइज या vomiting, hypotension तो यह hypotension ही है, ठीक है, अब वो क्यों होता है उसके लिए आपको मेरे वीडियो देखें या आप बुक्स पढ़ें hypertension नहीं, hypotension बोला मैंने, ठीक है तो डाई सल्फिराम डिरेक्ली आंसर जाएगा, एलकोल वालों के लिए हम यूज करते हैं द्राइट आंसर है, सी, कोशन नमबर टैन, फॉल्स एंसरी परशेप्शन विदाउट रियन एक्शनल इस्टीमूल आई देखिए, यह कोशन मतलब जब मैं psychiatry पढ़ाना स्टार्ट करता हूँ, कोचिंग में या इंसिट्यूट में तो वहां सबसे पहले बोलता हूँ कि psychiatry की importance क्या है, psychiatry की importance यह है कि अगर किसी exam में psychiatry के 20 question है तो उसमें से 10 question बहुत ज़्यादा easy होते हैं और उन 10 question बहुत easy में, सबसे easy जो question होता है, जो हर exam में आता ही आता है कि रसी पढ़िये, साब समझ लिया, बताओ क्या illusion के hallucination और रसी नहीं है, और फिर भी अगर रसी दिखाई दे रही है, मैं दोबारा बोल रहा हूँ सबसे easy जो question होता है, वो होता है, illusion और hallucination के ऊपर false perception हो रहा है, हमारे client को, but stimuli real में नहीं है object नहीं है, object नहीं है, और फिर भी perception हो रहा है object अगर है, फिर perception हो रहा है, तो answer क्या जाता है? illusion confusion, object नहीं है, फिर भी perception हो रहा है, तो answer क्या जाएगा? hallucination, directly a right answer भी लगा सकते हैं, आज हमने 10 questions solve की aims, पटना साइकेटरिक exam के, जो की 2020 में इसी साल अभी आए हैं, आगे भी मैं exam paper को इसी तरीके से solve करवाता रहूँगा, अगर आप लोग चाहेंगे तो अगर आप लोगों को ये वीडियो फाकई में पसंद आया है, तो comment box में जाकर मुझे जरूर appreciate कीजिएगा, मैंने एक broadcast group भी बनाया हुआ है, जिसमें nursing की सारी information आपको मिल सकती हैं, हमारे वीडियो के link आपको मिल सकते हैं, आप WhatsApp group, broadcast group join करने के लिए, मुझे message कर सकते हैं, और इस number पे मैं आपको broadcast WhatsApp group पर add कर लूँगा, इसके अलावा अगर आप लोगों को ये classes समझ में आ रही हैं, आप इनकी details study चाहते हैं, इतना possible नहीं हो पाता है, YouTube पर या online classes में कि हम पूरी details में आपको सारी चीज़ें पढ़ा पाएं, फिर भी हम कोशिस करते हैं कि जो बच्चे यहां तक रीच नहीं कर पा रहे हमारे institute तक नहीं आ पा रहे, तो उन लोगों को कैसे न कैसे ही एक most of the part को online videos के तुरू समझा है जा सके, फिर भी अगर आपकी इच्छा है कि आप offline course को join करना चाहते हैं, जो कि पूरा six month का है, तो आप call कर सकते हैं, इस number पर या इस number पर या इस number पर, तीनों में से किसी number पर call करें, और offline classes के लिए हम आप हमारे institute को join कर सकते हैं, अगर आपको ये वीडियो पसंद आए, तो इस वीडियो को जरूर लाइक कीजेगा, subscribe कीजेगा, शेर कीजेगा, और research का वीडियो में जल्दी हिलाने वाला हूं, तो बार बार आप जो demand आप कर रहे हैं के सर, research का वीडियो next का बार है, तो जल्दी वो आपको मिलेगा, thank you very much and good luck for this exam result, good luck. जल्दी वीडियो